यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में उस समय भी बाबा साब से बहुत सारी बाते कही और तालिट से लेके बावण इक्यावन तक कुब बैस चल पी लेकिन बहुत सारे मुस्लिम जो लोग थे उन्होंने उसका समर्थन भी किया है तो बनाना चाहिए ऐसा ही जब मुस्लिम ठीक है अगर आपके अंदर थोड़ा बहुत पेशेंस है तो खड़े रही है नंबर आएगा ये भेड़ चाल वाली डिवेट नहीं चुप चाप ख़़ए रही है कोई पार्टी के लोगों को भगा चुका हूँ इसे चुप चाप जुप प्षित कणे लाएगा कि मैं यह कहरा हूँ जब इस देश बीत्यु कoration में लाया तमाम सारे अदिकार में मिलाव को मिले हिंदु माइलाव को मिले सिक मिलें और उसमें और उसमें और भी तमां पंत हैं हमारे वो भी उसके जन्दर सहामिल होते हैं आप डिएंगर कानूनी है तभी तो 1985 में हुआ जज्जमेंट आता है अगर वो गैर कानूनी है परसनल लो तभी तो 1995 में आ रहे हैं ठीक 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 है अगर आपने आज ज्यादा रठा लगाया है अब पूरी विद्धुता यहाँ पर दिखाने के लिए आए एक्जाम के लिए तो एक बात ध्यान लगना यहाँ पर UPSC के भी लोग खड़े है और तमाम सारे लोग इसलिए बहुत विद्धुतार की जरुवत नहीं हाराम से आपने अगर पढ़ा है तो मैं आप सब पूछूगा और अगर आपको ज़्यादा ग्यान है तो बताने में इचक न रखिए किसी का इमताहान मत लीजिए मैं प्रोफेसर आदमी हूँ पढ़ाता हूँ इसी चीजों को तो मैं बता देता हूँ संपत्ती को लेकर के पुत्र को लेकर के और तमाम सारी चीजों को लेकर के है चार-पांच चीज़े है ठीक है सुलिए अगर महिला अगर मुसलिम महिला को यह जो कस्टमरनी लौँ है अगर उन कानूनों के तहत अगर किसी के अधिकारों का हनन होता है तो उनको बदलना चाहिए उनको बदला जाएगा ऐसे पांच बातों को लेकर के खासकर इसके अंदर विशे आ रहा और भी बहुत सारी चीज़े है लेकिन पांच मुझ्दे तो आ रहे है जो कि आप हिंदू महिलाओं को मिल चुके है जी जी आपका सवाल अलग है मुक्तलिफ है या वही सवाल लोटाएंगे आप देके सब्सक्राइब करें अब अच्छे से रटनी पांच उन्होंने याद किया है वह भूल गए वह जदी और करवाएंगे हमारी इसलिए कहता हूँ कि कभी रटना नहीं चाहिए रटने जरुवत नहीं समझने की जरुवत है कि मुद्दा आखिर है क्या जी जनाब आलि आईए जो रटेगा वह भूलेगा अब देखो अब सुनो बात क्या है तब से पहले हाँ जोड़के एक बिंती करूँगा थोड़ा सा समय दे दिजी आज़ी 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 यह मुद्दा चिड़ा है आदर्निय परदामत्री जी ने जो अभी भोपाल में भाशन दिया है वहां से फिर पकड़ा पिक पकड़ा पहले यह पोल चलता रहता है ना 2016 में मागा 18 में रिपोर्ट हो गया फिर अभी मागा फिर लाग कमिशन अपने रिपोर्ट दे दे देती तो खेल खतम डिबेट का तो यह इशू नहीं था लेकिन चूके डिबेट करवाया जाता है अब दो बात मैं बता हूँ जब एक्विलीटी की बात भी खाया जो कपड़ा हम पहना तो वह कहा जाएंगे पसमांदा पसमांदा उनको यह इनका इनके उपरा भी नहीं बोलूंगा मैं बोल रहा हूँ अभी सब पसमांदा का भी एक वो चला हुआ है अज़े पहले वही बोल उस पे आर्टिकल 341 आर्टिकल 341 योगेश जी हमा होना चाहिए आपको लगता है इसलाम में ही सारी बुराई है चली आप इसलाम को ही सही कीजिए लेकिन मुसल्मान धोबी जो है वो आरक्षन से बाहर और हिंदू धोबी आरक्षन का लाब ले मुसलिम नाई आरक्षन से बाहर हिंदू नाई आरक्षन का लाब ले मुसलिम जाती है हिंदू मोची ले मुस्लिम मोची बाहर हिंदू बालमी की ले मुस्लिम मौल बालमी की बाहर तमाम जाती है 341 से बाहर जो 1950 से है जो पंडित नहरू जी ने जो आपके दुश्मन है उन्होंने किया था कम से कम दुश्मन के गलत काम को सही कर देते हैं तो हम आपका कितना बड़ा फैन हो जाते एक बात एक बात एक बात अब आखरी आखरी दोने लोग घुस्ता हैं यू ची को मैं आ रहा है दस अगर सुनी सो पचास को पंडिजी को भी हम कर देते करक्ष दस अगर सुनी सो पचास को अर्टिकल 341 पर धार्मी परदिबन पंडिज जवाहर लाल नेहरू जी ने लगाया अभी पर क्या है इसको अगर आदिवासी के नेता क्यों नहीं बोलेंगे अगर अगर एसी के कल्चर पर एटेक करता है तो एसी के लीडर क्यों नहीं बोलेंगे सारा मामला का ठेका मुस्लिम मत्रब लोग क्यों ले रहे हैं हर मामले को आप बहल मुझे मार UCC नहीं होने देंगे NRC नहीं होने देंगे CA नहीं होने देंगे अरे सब कठे का तुम ही ले लियो और देश की 80 प्रतिशत आवादी चुप बैठेगी क्या इनको आगे अगर किसी का हित परवाबित हो रहा है मैं कहता हूँ अगर मैं अगर लगा रहा हूँ मुझे क्या पता किसका हित परवाबित होगा जब ड्राफ्ट आएगा यू सी सी क आगे आगे नहीं आ रहें तो मुसलमान ठेकेदार क्यों बन रहे हैं यीरा सवाल इसका मतलब मैंच फिक्स होता है उदर पलान बनता है और हमारे मौलाना को कहा जाता है ला कि टीवी वाले मौलाना मैं कहले हूँ तो ये बिकले वाले मौलाना 341 पर 341 पर 341 पर बहस शुरू करी मैं आता हूँ वहां भी आउँगा वहां भी आउँगा उस पर भी आउँगा बिलकुल आउँगा जो आपने बात करी कि मुसलिम धोबी को या मुसलिम नाई को क्यों नहीं मिलता आपको पता है इस पर बड़ी बहस हुई इस देश के अदर और मुस्लिम के जो मुलानास थे उन्हों ने कहा कि हमारे या सपरशता नहीं है आप पहले मानिए आप पहले मानिए कि हमारे यहाँ अस्परशिता है आप पहले मानिए हमारे यहाँ समस्चा रही है इसलिए है प्रफेसर से बता रहें बावा साब ने बड़ी अच्छी बात कही बावा साब ने कहा कि हिंदू समाज में तमाम कुरूतियों होने के बावजूद हिंदू समाज में सुधारवादी लोग हैं और हिंदू समाज का उनको समर्तन है लेकिन मुसल्मानों के अंदर कोई भी सुधार की बात करता है तो गैर इस्लामिक हो जाता है